दोस्तो आई टेक सपोर्ट में आपका स्वागत है दोस्तो कभी-कभी हमारे साथ ऐसा हो जाता है कि जाने-अन-जाने में हमारा फोटो हमसे डिलीट हो जाती है और कई Importance File जो हमें चाहिए वो हमसे डिलीट हो जाती है और हम लोग बहुत सर्च करते हैं लेकिन हमें नहीं मिल पाती है। बहुत सारे ऐसे File and Data हमारे से Deelete होती है औरने हम लोगत सच करते हैं, बहुत सारे ऐसे एपलिकेशन का पता करते हैं, और हमें सही रिसल्ट नहीं मिलता है और हमारा जो फोटो है, वो हमेशा के लिए खत्म हो جाता है और वो जो हमारा photo जो important photo होता है वो हमें नहीं मिल पाता है तो दोस्तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि वो photo को हमें कैसे recover करना है उसके लिए हमें क्या करना होगा इसके बारे में हम लोग पूरी अच्छे तरह से जानेंगे तो दोस्तो इस वीडियो को आप लोग पूरे end तक देखना तो दोस्तो मैंने एक application सर्च किया है जिसका use करके हम लोग अपना photo को recover कर सकते हैं और ये मैंने खुद use किया है और इससे बहुत ही अच्छा recover होता है इसके लिए आपको करना क्या होगा सबसे पहला इसमें दो condition है पहला condition ये है कि आपका photo अगर जब भी delete हुआ हो उसके बाद कभी भी आप internet use किये होंगे तो generally हम लोग internet तो use करते ही रहते हैं और दूसरा condition हो ये mobile सेम होना चाहिए जिस mobile में आपका photo delete हुआ हो वही mobile से फिर से ये photo recover हो सकता है दोस्तों मैं ये भी बता दूँ कि ये जितना भी आपका पुराना photo है जो भी आपका 10 साल से भी पुराना photo है और वो delete हुआ हो दोस्तों मैं एक ची और बता दूँ कि ये photo जो भी हो आपका बहुत पुराना भी अगर delete हुआ हो और आपको अभी recover करना है तो इस application से आप recover कर सकते हैं तो चलिए हम लोग देखते हैं कि कौन सा application इसके लिए चाहिए दोस्तो इसके लिए आपको play store में जाना हुआ और play store में आपको लिखना होगा disk bigger photo recovery इसको आपको search करना होगा यहाँ पर आप देखे होंगे यह आगी है हमारा यह download देखिए इसका 10 million download है और इसका जो rating है वो है 4.1 जो की लगबख बहुत ही अच्छा माना जाता है उसके बाद यहाँ पर इसका कुछ photo है जो इस तरह से इसका photo देखिए इस तरह से आपका photo जो भी आपका recover होगा इसी तरह से होगा अब मैं इसे दिखा दिता हूँ live आपको करके जैसे suppose कि जब मैंने इसे install किया इस application को मैंने install किया install होगी है मेरा इसके बाद मैं इसे open करता हूँ जैसे ही open करता हूँ यहाँ पर आपको दिखता होगा start basic photo scan आपको इसे just click करना है अब जैसे इसे click करेंगे इसमें एक permission मांगेगा इसे आपको allow करना है इस permission को अब देखिए यह सारे photo जो मेरे जा चुके है जो मैंने delete कर दिया है वो सारे मेरा एक पे एक recover होते जा रहे है इतना speed में मेरा यह photo सारे photo जो है recover हो रहे है यहां पर जो recovery है इसको आपको click करना है यहां पर जो recover है इससे आपको click करके इसे recover कर लेना है दोस्तो यह बहुत ही अच्छा application है इसका use करके आप जितना भी पुराना photo आपका delete हो गया है उसे आप फिर से पा सकते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए तब तक के लिए बाई